Dear Student, हम आप लोगों के सामने आज बीपीएससी से संबंधित बीपीएससी और ये जो बीपीएससी का एग्ज़ाम बिहार शिक्षक भर्ती होने जा रहा है, इसी बीपीएससी से संबंधित कुछ current affairs के कलेक्शन को लेकर के आया हूँ। और इसमें आपका ये प्रैक्टिस सेट के रूप में आपका वन प्रैक्टिस सेट है, जो कि बीपीएससी द्वारा कंडक्ट की जाने वाली भिन्न भिन्न परीक्षाओं का स्टडी करने के पश्चात वो सारा आपका एक तरीके से current affairs का कलेक्शन हमने बनाया है, जो कि बीपीएससी से संबंधित, जैसे कि बिहार शिक्षक भर्ती हो गया, उसके साथ साथ आपका बिहार पीसीएस हो गया, बिहार की अन्य जो परीक्षाएं कंडक्ट की जाती हैं उसके लिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट current affairs का टॉपिक है, current affairs. अब इसमें आपके 50 क्वेश्चन का हमने सेट तैयार किया है और इस 50 क्वेश्चन में कौन-कौन सा क्वेश्चन है इसको आप लोग रिवाइज़ कर लीजिए और इसको आसानी से देख लीजिए। तो अब आपका पहला क्वेश्चन आ जाता है कि जुलाई, पहला क्वेश्चन आता है कि जुलाई 2023 में, जुलाई 2023 में भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार बिहार में 100 व्यक्तियों पर, बिहार में 100 व्यक्तियों पर मोबाइल की उपलब्धता कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 55। और 100 व्यक्तियों पर बिहार में 55 व्यक्तियों के पास मोबाइल हाथ में है। और ये रिपोर्ट कब जारी की गई? तो ये रिपोर्ट आपका जुलाई 2023 में जारी की गई। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे कि 1 जुलाई 2023 से बिहार में प्रारंभ सुभाष चंद्र आवासीय छात्रावास के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो इसका आंसर हो जाएगा, आप लोग देख रहे होंगे कि इन आवासीय विद्यालयों में उग्रवाद प्रभावित बच्चों तथा कोविड नाइन्टीन में अनाथ हुए बच्चों की पढ़ाई कराई जाएगी। दूसरा है कि पहले चरण में 7 जिलों में कुल 15 आवासीय छात्रावास स्थापित किए गए हैं। केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक और दो दोनों सही है, न तो एक सही है न तो दो सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, न तो एक सही है न तो आपका दो सही है। अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है कि देश का दूसरा, देश का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी अस्पताल कहाँ बनाया जा रहा है? तो इसका आंसर आप ऑप्शन देख लीजिए कि ऑप्शन में आपका हो जाता है कि पटना, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, भागलपुर। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पटना। और इसी पटना में आपका देश का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी अस्पताल बनाया जा रहा है। ठीक, अब अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि अत्याधुनिक, अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस बिहार में अब तक का सबसे बड़ा ब्लड बैंक किस जिले में बनाया जा रहा है? तो इसमें ऑप्शन है आपका नालंदा, रोहतास, वैशाली, मुजफ्फरपुर, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मुजफ्फरपुर। और इसी मुजफ्फरपुर में अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस बिहार में अब तक का सबसे बड़ा ब्लड बैंक की स्थापना की जा रही है। अगला क्वेश्चन आता है कि बिहार के श्रम संसाधन विभाग द्वारा बाल श्रम मुक्ति के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए किस जिले के धावा दल को सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। और सीतामढ़ी में बिहार के श्रम संसाधन विकास द्वारा बाल श्रम मुक्ति के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए धावा दल को सम्मानित किया गया है। और ये किस जिले में है? तो सीतामढ़ी। अगला छठा क्वेश्चन आ जाता है कि बिहार के किस जिले में राज्य के चौथे एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्णिया। और इसी पूर्णिया में आपका बिहार के चौथे एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। अब एक तरीके से जब चौथे एयरपोर्ट का निर्माण हो जाएगा तो एक क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में पूछने की संभावना बन सकती है कि भारत के सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट की संख्या किस राज्य में है? तो भारत के उत्तर प्रदेश में, वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे स्थापित किए जा चुके हैं और इनकी कुल संख्या पाँच है, जबकि बिहार के पूर्णिया ज़िले में चौथे एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है। अब अगला क्वेश्चन आता है कि किसी व्यक्ति द्वारा आपात स्थिति में अपने संबंधियों को संदेश देने के लिए ए एन कॉलेज के बी सी ए के छात्रों ने किस मोबाइल ऐप को विकसित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका रक्षक ऐप। अगला क्वेश्चन आता है कि केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार देश में असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की संख्या में मामले में बिहार का स्थान है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका दूसरा। और इसी रोजगार मंत्रालय की ओर से जो जारी रिपोर्ट की गई है इसमें श्रमिकों की संख्या के मामले में बिहार का स्थान कौन सा है? दूसरा है। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन आपका है बिहार बिहार पशु एवं मत्स्य संसाधन विकास द्वारा मछली उत्पादन पर जारी रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, क्योंकि वर्ष 2022-23 में बिहार की कुल मछली उत्पादन लगभग आठ लाख छियालीस हज़ार टन हुआ और बिहार में सर्वाधिक मछली उत्पादन में कौन सा प्रथम स्थान है? तो मधुबनी जिले में इसका उत्पादन सबसे ज़्यादा हुआ, जबकि सबसे कम मछली उत्पादन आपका जहानाबाद में हुआ। और ये इस ऑप्शन के हिसाब से उपरोक्त सभी ऑप्शन क्या हैं? सही हैं। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि बिहार के किस बिहार के किस व्यक्ति को अमेरिका के कैलिफोर्निया में 2023 में हैंसेल लीडरशिप प्रोग्राम के लिए दुनिया के 20 युवाओं में चुना गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, गौतम कुमार। और ये गौतम कुमार जो हैं, इसी गौतम कुमार को आपका अमेरिका के कैलिफोर्निया में 2023 में हैंसेल लीडरशिप प्रोग्राम के लिए 20 युवाओं में गौतम कुमार को चुना गया। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि हाल में ही बिहार के किस जिले में चनपटिया स्टार्टअप जोन में डाकघर निर्यात केंद्र खोला गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम चंपारण। और इसी पश्चिमी चंपारण जिले में चनपटिया स्टार्टअप जोन में डाकघर निर्यात केंद्र खोला गया है। अगला क्वेश्चन कि पीएम ऊर्जा गंगा पाइपलाइन के तहत बिहार के कितने जिले लाभान्वित होंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका छः। और इसी बिहार के छः जिले आपका ऊर्जा गंगा पाइपलाइन के तहत सबसे ज़्यादा लाभान्वित किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन कि भारत सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत किस जिले के इस्माइलपुर प्रखंड को बिहार का पहला ODF plus model launch प्र, मॉडल प्रखंड घोषित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका भागलपुर। अगला क्वेश्चन आता है कि बिहार के आगामी विश्व स्तरीय सांस्कृतिक विरासत सुरंग के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। इसका आंसर सी, एक दो तीन। और ये विश्व स्तरीय सांस्कृतिक विरासत सुरंग के संबंध में इसका निर्माण पटना में किया जा रहा है, जो बिहार संग्रहालय एवं पटना संग्रहालय को आपस में जोड़ देगा, ये भी सही है। इस सुरंग का कार्य Delhi metro rail corporation DMRC के द्वारा कराया जा रहा है और जिसकी कुल लंबाई डेढ़ किलोमीटर है। तो एक दो तीन दोनों इसके संबंध में सही है। अगला क्वेश्चन आता है कि <clears throat> Bharat सरकार ने बिहार के किस महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पर्यटन स्थल को बेस्ट हेरिटेज अवार्ड प्रदान किया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, इनमें से एक से अधिक। इनमें से एक से अधिक, यानी कि बेस्ट हेरिटेज अवार्ड जो है भारत सरकार ने राजगीर को भी शामिल किया, बोधगया को भी, नालंदा को भी, और इसमें से एक से अधिक पर्यटक स्थलों को बेस्ट हेरिटेज अवार्ड प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन कि खेलो इंडिया के तहत बिहार के कितने जिलों में खेलो इंडिया सेंटर खोले जाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका तैंतीस, और बिहार के तैंतीस जगहों पर खेलो इंडिया सेंटर तैंतीस स्थानों पर खोला जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि टीबी उन्मूलन कार्यक्रम के तहत बिहार के पांच जिलों को पुरस्कृत किया गया, इसके संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि टीबी में 60% की कमी के साथ मुजफ्फरपुर एवं समस्तीपुर जिले को गोल्ड मेडल दिया गया। उसके बाद से 40% कमी के साथ सीवान को सिल्वर मेडल दिया गया, 20% कमी के साथ सारण एवं पूर्णिया को ब्रॉन्ज मेडल प्रदान किया गया। तो ये तीनों ऑप्शन जो है सही है और इनमें से कोई गलत नहीं है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले भारत सरकार के द्वारा टीबी मुक्त भारत देश का लक्ष्य जो है वो 2025 तक रखा गया कि मतलब 2025 तक भारत में किसी भी ज़िले में कोई एक तरीके से टीबी का मरीज़ नहीं रहेगा। और उसी टीबी उन्मूलन कार्यक्रम में पांच जिलों को पुरस्कृत किया गया और ये पांच जिलों में आपका ये जितने भी ज़िले हैं ये सभी आपके शामिल हैं और इनको गोल्ड मेडल, ब्रॉन्ज मेडल और सिल्वर मेडल प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में बिहार के किस ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस वे के लिए डीपीआर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट की अनुमति प्रदान की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा पटना एवं पूर्णिया। अगला क्वेश्चन कि अहमदाबाद के साइंस सिटी में आयोजित राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस में देश भर के 16 बाल वैज्ञानिकों में से बिहार का किसका बिहार में से किसका चयन किया गया? तो इसका ऑप्शन है प्रणब सुमन, अभय गुप्ता, निर्मल कुमार <clears throat> और उसके बाद से केशव कुमार। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, प्रणब सुमन। और इसी प्रणब सुमन को आपका साइंस सिटी में आयोजित राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस में देश भर के 16 वैज्ञानिकों में से बिहार के प्रणब सुमन को चुना गया है। अगला क्वेश्चन कि कला संस्कृ कला संस्कृति और साहित्य प्रेमियों के लिए बिहार के किस जिले में एक विशेष मंच बौद्धिक अड्डा विकसित किया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पटना। और इसी पटना में कला संस्कृति और साहित्य प्रेमियों के लिए एक बौद्धिक अड्डा विकसित किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन आता है कि बिहार के किस जिले के पूरा पूरा स्थल तेल्हाड़ा के समीप उत्खनन से प्राप्त अवशेषों के प्रदर्शन के लिए तेल्हाड़ा संग्रहालय का निर्माण किया जा रहा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, नालंदा। अगला क्वेश्चन आता है और नालंदा एक तरीके से बिहार के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और इस नालंदा पे भी कई बार बीपीएससी में क्वेश्चन आ चुका है कि नालंदा विश्वविद्यालय की का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? तो गुप्त शासक आपका हुआ करता था कुमार गुप्त और इसी कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया। और इस नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला व्यक्ति कौन था? तो नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला व्यक्ति जो है वो बख्तियार खिलजी था।
और इसी नालंदा विश्वविद्यालय को यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर के रूप में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन कि फरवरी 2023 में दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित एक कार्यक्रम में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किन्हें मरणोपरांत चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड के नाम से सम्मानित किया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका रामधारी सिंह दिनकर। अगला क्वेश्चन आता है कि बिहार के किस जिले के बाबरचक गांव में राज्य का पहला स्मार्ट विलेज विकसित किया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, बांका, बांका। और बिहार के इसी बा, बाबरचक गांव में राज्य का पहला स्मार्ट विलेज के रूप में बांका को विकसित किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन आता है कि बिहार के किस जिले में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय एवं बुद्ध स्मृति स्तूप का निर्माण किया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वैशाली। और इसी वैशाली में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय एवं बुद्ध स्मृति स्तूप का निर्माण वैशाली में किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन कि हाथी पांव मरीजों को दिव्यांगता की श्रेणी में जोड़ने वाला बिहार का कौन सा पहला जिला बना? तो पच्चीसवां क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका पूर्णिया। और इसी पूर्णिया में हाथी पांव मरीजों को दिव्यांगता की श्रेणी में जोड़ने वाला पूर्णिया जो है वो पहला जिला बन गया। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार के किस जिले में कोई भी बच्चा अब स्कूल से बाहर नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से एक से अधिक, मतलब अरवल में भी है, सिवान में भी है और जहानाबाद में भी है। इसके अलावा और भी बिहार के ऐसे ज़िले हैं जिसमें कि बच्चा अब स्कूल से बाहर नहीं वाले में शामिल हो गया है। अगला क्वेश्चन कि सरकारी विद्यालयों में नामांकन में बिहार का कौन सा जिला 93% नामांकन 93% नामांकन के साथ शीर्ष स्थान पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सुपौल। और ये सुपौल जो है आपका 93% नामांकन के लिए शीर्ष स्थानों पर है, जो बिहार विद्यालय में नामांकन के लिए प्रथम स्थान प्राप्त किया। अगला क्वेश्चन आता है आपका कि केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट 2022 के शीर्ष पुलिस थानों में से बिहार के किस महिला पुलिस थाने को प्रथम तीन में जगह दिया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, अरवल महिला पुलिस थाना, अरवल महिला पुलिस थाना। अगला क्वेश्चन आता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा 14 जुलाई 2023 को पुस्तक पटना खोया हुआ शहर का विमोचन किया। यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अरुण सिंह। और इसी अरुण सिंह द्वारा लिखित पुस्तक है पटना खोया हुआ शहर, और जिसका विमोचन मुख्यमंत्री, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा 14 जुलाई 2023 को किया गया। अगला क्वेश्चन आता है कि चंद्रयान तीन की सफल लॉन्चिंग में बिहार के किन प्रमुख व्यक्तियों का योगदान रहा? तो अभी जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अभी हाल फिलहाल में चंद्रयान तीन की सफल लॉन्चिंग की गई और इसमें बिहार के किन व्यक्तियों का योगदान रहा, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, मतलब रवि कुमार भी, अमिताभ भी और सुधांशु कुमार, ये तीनों बिहार राज्य के निवासी हैं और इन तीनों का एक तरीके से आपका चंद्रयान तृतीय में सफल लॉन्चिंग में विशेष योगदान रहा। अगला क्वेश्चन आता है कि student credit card, student credit card योजना के लाभ के लिए निम्न में कौन सा पाठ्यक्रम शामिल है? तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, और पॉलिटेक्निक भी हो गया, आईटीआई भी हो गया और बीएड भी हो गया। तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के लाभ के लिए पाठ्यक्रम में पॉलिटेक्निक शामिल है, बीएड शामिल है और आईटीआई भी आपका शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन कि हाल ही में समाजवादी चिंतक रघु, रघु ठाकुर जी की पुस्तक का विमोचन पटना में किया गया, किसके द्वारा किया गया, मतलब ये किस पर लिखी गई थी? तो ये आपका जाति प्रथा पर। आंसर क्या हो जाएगा? जाति प्रथा। की हाल ही में समाजवादी चिंतक रघु ठाकुर की पुस्तक जाति प्रथा का विमोचन अभी हाल फिलहाल में पटना में किया गया है। अगला क्वेश्चन कि हाल में किस केंद्रीय चयन पार्षद का नया अध्यक्ष बनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एस के सिंघल, और एस के सिंघल को केंद्रीय चयन पार्षद का नया अध्यक्ष बनाया गया है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि बिहार के किस संस्था को सिक्स जी पर शोध करने के लिए चुना गया और उसे नोडल केंद्र बनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आईआईटी पटना, और इसी आईआईटी पटना को सिक्स जी पर शोध करने के लिए इसको चुनाव किया गया और उसे ही नोडल केंद्र बनाने का फैसला किया गया है। अगला क्वेश्चन कि एनटीपीसी संयंत्रों में कितना मेगावाट बिजली उत्पादन के साथ बिहार बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, छः हज़ार नौ सौ तिरालीस मेगावाट। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि बिहार बायोफ्यूल उत्पादन प्रोत्साहन नीति 2023 के तहत जैव ईंधन इकाई लगाने के लिए राज्य सरकार कितना अनुदान देगी? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सी, पंद्रह प्रतिशत और पाँच करोड़ रुपए।
अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में मलमास मेला का आयोजन किया जा रहा है? तो ये मलमास मेला का आयोजन जो किया जा रहा है वो आपका राजगीर नालंदा में किया जा रहा है। और अगला क्वेश्चन है कि 10 जुलाई 2023 को बिहार 10 जुलाई 2023 को बिहार में प्रारंभ राज्य स्तरीय वन महोत्सव के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो इसमें आपको तीनों ऑप्शन पढ़ना होगा कि इसकी शुरुआत जो है वो मुख्य सचिवालय परिसर से पौधारोपण के साथ की गई। इसका प्रारंभ जो है नीतीश कुमार के द्वारा किया गया। उसके बाद से आपका पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने प्रत्येक व्यक्ति को सरकारी नर्सरी में पाँच पौधा निःशुल्क देने की घोषणा किया। अब इसमें कथन कारण के रूप में दिया हुआ है और ये कथन कारण में एक और दो दोनों सही है, दो और तीन सही है, उसके बाद से एक और तीन सही है, तो उपरोक्त सभी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी सही है। अगला उनतालीसवां क्वेश्चन कि हाल ही में अटल मिथिला सम्मान सह विहार विमर्श कार्यक्रम का भव्य आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका भव्य आयोजन आपका नई दिल्ली में किया गया। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जीवन पर आधारित अंतरंग दोस्तों की नज़र में नीतीश कुमार पुस्तक का विमोचन पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव ने किया। यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा उदय कांत के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है, जो नीतीश कुमार के जीवन पर आधारित है और इस पुस्तक का नाम है अंतरंग दोस्तों की नज़र में नीतीश कुमार। पुस्तक का विमोचन लालू यादव के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन आता है कि 10 जुलाई 2023 को भोजपुरी के शेक्सपियर भिखारी ठाकुर की पुण्यतिथि मनाई गई, इसके संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो यह उनकी बावनवीं स्मृति दिवस था। उसके बाद से आपका इनका जन्म 18 दिसंबर अठारह को सीवान में हुआ था। उसके बाद से वे बिहार के प्रसिद्ध लोक गायक एवं लेखक एवं नाटककार थे। इनमें से कोई नहीं। तो एक तरीके से भिखारी ठाकुर के संबंध में आपका ये बावनवां स्मृति दिवस था। उसके साथ साथ जो इनका जन्म 18 दिसंबर अठारह को सीवान में हुआ था, यही ऑप्शन आपका क्या है, गलत है। अब अगला क्वेश्चन आता है कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार तमिलनाडु को पीछे छोड़ते हुए भारत में सबसे अधिक सूक्ष्म उधार देने वाला राज्य कौन सा बन गया? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बिहार।
उसके बाद से तिरालीसवां क्वेश्चन आता है कि जुलाई 2023 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी स्कूली शिक्षा सूचकांक के परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो पहला ऑप्शन है कि केरल का कोल्लम और तिरु तिरुवनंतपुरम देश का सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला जिला घोषित किया गया। दूसरा, बिहार के नालंदा जिला प्रथम स्थान पर रहा। तीसरा, अररिया तथा सुपौल बिहार का सबसे खराब स्थिति वाला जिला रहा। अब इसमें क्वेश्चन ये है कि एक और दो दोनों सही है, दो और तीन दोनों सही है, एक दो तीन, एक दो तीन सही है, इनमें से कोई सही नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, और ये एक दो तीन सही है। अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि कर्नाटक में आयोजित चालीसवें राष्ट्रीय जूनियर ताइक्वांडो प्रतियोगिता में बिहार के बेगूसराय के किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सुमन कुमारी। और इसी सुमन कुमारी के द्वारा चौवालीसवें राष्ट्रीय जूनियर ताइक्वांडो प्रतियोगिता में इनके द्वारा रजत पदक सुमन कुमारी के द्वारा जीता गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि नई दिल्ली में आयोजित बावनवें स्कॉच समिट बावनवें Skoch summit England India economic forum में किस राज्य के श्रम संसाधन विकास को चाइल्ड लेबर ट्रैकिंग सिस्टम के लिए गोल्ड अवार्ड प्रदान किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बिहार। इसका आंसर बिहार। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे, और अगला क्वेश्चन आपका है कि जुलाई 2023 में बिहार के किस जिले में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पार्क का उद्घाटन किया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मुजफ्फरपुर। और अगला क्वेश्चन आपका आता है कि बिहार वन विभाग तथा बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी द्वारा संयुक्त रूप से किए गए सर्वेक्षण के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो पहला ऑप्शन आपका हो जाता है कि बिहार में 205 से अधिक पक्षियों की प्रजाति है। दूसरा ऑप्शन आ जाता है आपका भागलपुर तथा जमुई में जलीय पक्षी प्रजातियों की संख्या सर्वाधिक है। तीसरा ऑप्शन बेगूसराय में स्थलीय पक्षियों की संख्या सर्वाधिक है। तो और डी ऑप्शन आपका है कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं सही है, इनमें से कोई नहीं, मतलब कौन सा कथन गलत है, तो इनमें से कोई कथन गलत नहीं है, बाकी सब सही है। अगला क्वेश्चन कि बिहार के लघु जल संसाधन विभाग ने बरसात के समय में पानी को स्टोर करने के लिए किस जिले में खिज खिजरसराय प्रखंड में गारलैंड ट्रेंच का निर्माण किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गया।
अगला क्वेश्चन कि हाल ही में बिहार के किस जिले में जहरीली मादक पदार्थों की पहचान के लिए रसायन परीक्षण केंद्र खोले जाने की घोषणा की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सहरसा। और इसी सहरसा में जहरीली मादक पदार्थों के पहचान के लिए रसायन प्रशिक्षण केंद्र खोला गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि 5 जुलाई 2023 को रामविलास पासवान की सतहत्तरवीं जयंती मनाई गई, इसके संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें से वे लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक थे, ये सही है। उसके बाद से आपका दूसरा ऑप्शन आ जाता है, दूसरा ऑप्शन आपका आता है कि उन्हों उन्हें 2021 में मरणोपरांत सम्मान से सम्मानित, पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था। तीसरा, वे केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्री रह चुके हैं। और चौथा आपका उपरोक्त में कोई नहीं। तो इस तरीके से उपरोक्त में से कोई कथन गलत नहीं है। रामविलास पासवान के संबंध में ये तीनों कथन क्या है, सही है। तो इस तरीके से ये 50 क्वेश्चन का सेट जो है मैं आप लोगों को सॉल्व करा दिया current affairs. और इसी तरीके से current affairs का टोटल प्रैक्टिस सेट मैं लेकर के बीपीएससी जो कंडक्ट कराती है उसी बीपीएससी से संबंधित current affairs का मैं प्रैक्टिस सेट आप लोगों को लेकर के आता रहूँगा। तो इस तरीके से ये आपका प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट संख्या वन है और आगे की क्लास में हम आप लोगों को अलग से दूसरा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.